लास्टाइम अपने पढ़ लिया थे लार्ज इंटस्टाइम के बारे में तो अपने फूरा पढ़ लिया था कि किस तरह से खान अपने एंटर होता है माउट से poop pipe कि तरुब स्टमक के स्टमक से स्मॉल इंटस्टाइं में जाते है गाये स्मॉल इंटस्टाइं केसे स्टूडे जाते है and then through the opening NS we excrete it out and that is called education now we will read about disorder in the digestive system क्यानी क्या disorder आ जाते है हमारे digestive tract system में सबसे पहले हैं इन डाइजेशन यह बहुत ज्यादा कॉमन प्रॉब्लम है लब जिसे कहते हैं नॉर्मल हिंदी लाइज में पेट खराब रहना तो इन डाइजेशन is a common problem by consuming rich food that is hard to digest अगर अपन ऐसा खाना खाते हैं लिक मैदा है जिनको डाइजेस्ट करना बहुत ज्यादा हाद होता है eating food too quickly बहुत जल्दी जल्दी खाना खाना चीव नहीं करना प्रॉपर्ली यानि वैसे तो कहते हैं 32 टाइम चीव करना चीव बट इतना कोई करता नहीं है time नहीं है basically तो बट करना चाहिए ठीक है तो अगर अपन प्रॉपर्ली ज्यू करके नहीं खाते हैं तो फिर उसको डाइजेस्ट करने में थोड़ी महनेफ लगती स्टमक को तो यह situations अगर डेली रहने लग जाए तो these leads to excessive production of gastric juices and a lot of acid in stomach तो इसके लिए क्या करना पड़ता है बहुत ज्यादा gastric juices जो है वो stomach को secret करने पड़ते हैं और stomach में आते हैं और बहुत ज्यादा acid बनने लग जाता है stomach में ठीक है तो when a person belges some of acid comes giving a burning sensation और heartburn यानि कभी कभी क्या होता है कि ऐसे जो है मतलब ढकार और यह सब इससे बहुत जादा आने लग जाती है और उनको जलन रहने लगती पेट में और सीने में तो burning sensation जिसे कहते हैं if this condition passes for a long time और अगर यह condition बहुत जादा समय तक रहने लग जाए on the lining of stomach तो develop ulcers अगर यह condition बहुत जादा रहने लग जाए तो यह अपने stomach की walls पे दिवारों पे क्या बना देती है ulcer बना देती है जो कि जिसमें क्या होता है एक painful condition पेट में बहुत जलन रहती है कुछ भी मिर्ची या तीखा खाना फिर उसमें खाई नहीं सकते हो आप ulcers में क्योंकि pain होता है अंदर stomach में तो वो चीज डबलाप हो जाती है तो ulcer basically कुछ नहीं बहुत ज्यादा acid बनने की वज़े से आपके body में वो बिमारी हो जाती है तो बहुत ज्यादा धियान रगना चीए अपने digestive tract का तो healthy खाना खाना और ऐसा खाना खाना जो body के लिए अच्छा हो जो body के लिए easy हो digest करना व आपको यह सब बिमारिया नहीं होगी नेक्स्ट इस डाइरिया डाइरिया ऐसी condition is the condition in which a person passes out watery stools frequently इसका डाइरिया यानि आपको loose motions हो जाते हैं watery stools stool यानि excrete आपका जो waste होता है वो आपको water जैसा आना लग जाता है ठीक है यानि एकदम पानी की तरह आपको excrete करना पड़ते हैं तो उस conditions में और frequently time to time पेट में मरोड़े आने लग जाते हैं इस case में तो आपको बार-बार pressure create होता है सो water stools आते हैं और इस condition को हम diarrhea कहते हैं तो diarrhea में भी caused by an infection कोई तरकी का infection भी हो सकता आपको it means आपने कोई microorganism आपके body में enter कर गया हो disease causing disease करने वाला microorganism food poisoning या फिर indigestion indigestion के वज़े से भी होता है या food poisoning या आपने कुछ गलत खालिया हो खाने में ऐसा खालिया हो जो नहीं खाना चीह था लेक पटावा दोग पी लेना या कभी fungi लगी भी चीज़े खालेना तो उन case में हो जाता है और उस कमी की वज़े से आपकी body dehydrate या नहीं सूखने लगते है पानी की कमी होने लगते है body में उसी को हम dehydration कहते हैं तो अभी इस अंडरलाइंग कर लेना excessive dehydration of body caused by diarrhea can even lead to death बहुत ज्यादा dehydration होना भी यानि पानी की कमी हो जाना body में उससे बहुत सारी बिमारी हो सकती constipation हो सकता है आपको ठीक है आपको gastric problems हो सकते हैं इवन आपकी death भी हो सकती है ठीक है तो इस case में क्या है पानी जाता पीना चाहिए जब आपको loose motions हो जाए और खाने पे थोड़ा control करना चाहिए क्योंकि आपका stomach already upset है तो diarrhea should never be neglected इसलिए इसको हल्के में नहीं लिए अच्छी है जब हमारी को the dehydration of body can be prevented during diarrhea by giving oral dehydration solution regularly to the patient यानि dehydration वाले patient को आपको diarrhea में उसको ORS solution जो दिया जाता है वो भी दे सकते हैं जो ज़्यादा दर kids को दिया जाता है जब उनका stomach upset होता है क्योंकि बच्चों में ही चीज़ ज़्यादा होती है ठीक है तो उस case में आप ORS पी सकते हैं ताकि body वाप इससे hydrate हो जाए उसमें liquid content बना रहा है the third thing is related to digestion constipation जो सबसे ज़्यादा dangerous बिमारी है constipation means difficulty in bobal moment यानि वो जो pressure generate होता है आपके जो large rectum NS के जब store rectum ने store हो जाता है उसके बाद आपका एक pressure generate होता है that is called bobal moment के वज़े से वो bobal moment जो है आपके excreta को waste को बहार निकानने में मदद करती है यानि force pressurize करती है अगर bobal moment नहीं होता है तो hard it is very hard to excrete मतलब it will be the excreta will be turned like a stone तो उसको बाहर आने में बहुत दिक्कत हो जाएगे body से passage of small or hard stools चीक है बहुत hard stool आता है उसमें it feels like a stone and it does not comes out of the body easily it is mostly caused by intake of rich and over refined food lacking in roughage ज्यादा तर constipation कब होता है या तो पानी की कमी से या fibers की कमी से तो if you are suffering from constipation तो आपको उसकेस में अपनी diet में खाना खाने से पहले fiber content जादा लेना चाहिए खाना का ठीक है fruits and raw vegetables तो इस case में fiber सबसे जादा किसमें होते है raw vegetables यह नहीं salad वगरे है wheat root वगरे fruits है they are a good source of roughage and can help in this condition तो इस condition में हमें यह बहुत जादा help करते हैं ठीक है तो fruit and raw vegetables में अच्छा fiber होता है तो constipation में आपको मदद करें तो constipation का एक और reason है अपनी diet में पानी की कमी हो जाना तो इन जानी अपकी बादा ने खाना किती हो तो उसिम्या कंहसे होता है इसलिए अपने खाने के बिचotti भी इन की आपकी बिच में बिल्कुल पानी ने पीते ने पिया AS Web इतना ही पीना है, इतना half class of water जैसे कहते हैं, उतना आपको पीना है Next is digestion and ruminants, यानि ruminants में digestion किस तरह से होता है Ruminants क्या होते है grass eating animals, ruminants वो जो अपना खाना दुबारा मतब एक बड़ तो निगल लेते हैं फटा-फट और दुबारा उसको लेटर, कुछ टाइम बाद उसको वापिस से मुह में लाते हैं, और उसको प्रॉपर चीओ करते हैं तो ऐसी cows and buffaloes होती है, और वो grass खाते है, grass contains a plant fiber grass में बहुत अच्छा fiber होता है, plant fiber होता है, cellulose होते हैं, जिनको बहुत ज़दा time लगता है दाइजेस्ट होने में, so they have a special type of digestion, इसी लिए इनके पास क्या है, एक अलग तरीके का digestive system है, these animals chew the food quickly and swallow it, यह क्या करते हैं, फिसको फटाफ़र इमिनेंस क्या होते हैं, कि वो easy, quickly, quickly, फटाफ़र जो है, एक बार का swallow कर लेते हैं, उसको निगल लेते हैं, थोड़ा सा chew करके, these animals chew the food quickly and swallow it, the food is then brought back from the stomach to the mouth and then chewed again, फिर यह वापिस से brought back, means वापिस से इसको दुबार अपने stomach से मू में लाते हैं, and then chew again, उसको वापिस से चबाते हैं, this is called rumination or chewing the gut, इसी को rumination कहते हैं, इसलिए इनको ruminants कहा जाता है, this is called rumination, the food is then swallowed again and digested in the various chambers of the huge stomach they possess with the action of bacteria, उसके बाद यह वापिस से उसको chew करके, वापिस से निगल लेते हैं, and then it gets digested in the different chambers, इनके यानी पेट में, stomach में chambers parts होते हैं, लग लग, तो इनके stomach में chambers होते हैं, यानी dividation, जैसे अपने heart में होते हैं, वैसे इनके स्टमक में होते हैं, अपने स्टमक में chambers नहीं होते हैं, तो यह उस chambers में जो है, उसको action of bacteria के तुरू digest करें, there are four chambers in the stomach of a ruminant, इनके चार पार्ट होते हैं, ruminants के stomach में, इनको बोलते हैं, rumin, reticulum, omysum and abomasum, abomasum, ठीक है, the chewed food first goes to the rumin, सबसे पहले first chamber आता है, that is rumin, उसमें जाता है इनके चबाया हुआ खाना, the rumin has billions of bacteria and protozoas that break the cellulose present in the grass, फिर रिमें में बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, billions, यानि करोड, अर्वो में, hand protozoas, जो कि इनके cellulose को breakdown करते हैं, जो grass खाते हैं, उसमें जो cellulose present होते हैं, उसमें ब्रेक्डाउन करते हैं, the food is broken down and partially digested, और फिर बात में, food छोड़े-चोड़े टोड़ों में टूर जाता है, और इसको digest करिया जाता It then goes to the next chamber, फिर जाता है next chamber, second reticulum में, reticulum में food को cud में बदल दिया जाता है, this cud is brought back to the mouth, फिर यहां ये cud में बदलने के बाद दूबारा ये mouth में लाते हैं उसे और फिर उसकी और chewing करते हैं, उसको और चबाते हैं, तो reticulum has a honeycomb like structure, जो reticulum second chamber उसका मदुमक्की के 36th structure होता है, that helps in moving the swallowed food back to the mouth for chewing again, जिसके वज़े से इनको मदद मिलती है, कि जो swallowed food जो चबाया हुआ खाना है, उसे वो फिर से मूँ में ला सके, this reticulum cut is swallowed again, फिर जो दूर बारा चबाया हुआ कट है, उसे वो वापिस से निगल लेते हैं, and passed on straight to the third chamber, और सीधा third chamber में जाता है वो, यानी one or two chamber में जाने के बाहर, वो वापिस से mouth में आता है, and then mouth से सीधा directly, जैसे अपने हाट में, one or two, जो left side होता है, उसमे पहले जाके, वो पुरी body में जाता है, and then body से सीधा third foot part में जाता है, उसी तरह से यहाँ पे, and then it goes to the third part, amissum, by passing the rumen and reticulum, यहाँ पे, reticulum और मतलब उसे बस पा तो इसलिए बोलते हैं, सीधे third chamber में अब वो जाएगा, उसमें ही काम होगा, बस-फर्स से एक वायर का रस्ता है, वो बना लेगा, पास कर लेगा, in this chamber, most of the water from the cut is reabsorbed, in this third chamber में क्या होता है, most of the water जो भी बचता है, जिससे अपने small intestine में होता है, large intestine में की absorption होते है, तो यहाँ पे third chamber में इनका cut is reabsorbed होता है, and this partially digested food, और यह जो partially digested होगा food है, वो fourth chamber में चला जाता है, जो अपने intestine वगरे पूरा track काम करता है, वो ही इनके यह काम भी करता है, तो fourth part में चला जाता है, that is abomasin, this is the true stomach and is similar to that of human, है यह human जो साही, बस थोड़ा सा इसका structure लगा, secretion of gastric juices in this chamber act on the cut and digest it completely, अब ना फूट चामबर में जब आ जाता है, तो उसमें बहुत सारे digestive juices, gastric juices होय है, उसमें रिलीज हो जाते हैं और वो इसको completely digest कर देते हैं, the digested food then passes into the small intestine where it is absorbed, फिर बाद में वो small intestine में जो ले जाता है, जहां से उसका absorption हो जाता है, जैसे अपने small intestine and large intestine में होता है, teats of ruminants, ruminants के भी incisors होते हैं, molars होते हैं and premolars होते हैं, ठीके, canines नहीं है, they do not have canines because they are herbivorous, क्योंकि canines की में चाहिए है, जो non-vegetarian food काते हैं and they do not have to tear any flesh और इनको कोई meat चबाना ही नहीं पड़ता है या काटना ही नहीं पड़ता है, इसलिए इनको canines नहीं होते हैं, इनके सर्फ ये three types of teeth हैं, they have sharp aged incisors in front of which are used for cutting grass, इनके front incisors होते हैं, वो काफी sharp aged होते हैं, ताकि घस को तोड़ने में इनको मदद मिल चाहिए, cut करने में, their molars and premolars are broad and flat, which help them to chew the food, इनके molars और premolars के होते हैं, काफी broad होते हैं और flat होते हैं, जिससे कि इनको chew करने में मदद मिल है food को, ठीक है? तो यह आपका chapter यह complete हो गया है, आप एक वर keywords देख सकते हो, यह words आपको आने चाहिए, and then we'll do the question answers, तो वो भी इस दे जाएंगे, ध्यान रपना MCQ और match the following आपको copy में नहीं करने हैं, and मैं आपको long question answer लिख के भीज़ दो, तो ध्यान रखना करना क्या क्या है और कहा से करना है, मैंने sub information दे दिया आपको, तो be careful about it, ठीक है? कोई असान मत करना कि आप यह सब छोड़ दो, जो सिर्फ मैं लिख के भीज़ दूँ वही करो, मैं उसमें mention कर रही हूँ messages में कि आपको क्या क्या करने है, तो बुक में सही करने हैं आपको short question answer फिल आपसे बगर है, इनकी answer आपकी बुक में पीछे exercise के ही दिये वे, ठीक है? इसलिए, thank you.